हेलो स्टूडेंट्स, प्रीवियस वीडियो में अपन ने Genetics में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कशन किया था, जिसका नाम था अपना test cross and back cross. तो मेरे ख्याल से सबको समझ में आ गया होगा टॉपिक। फिर भी कोई दिक्कत है उस टॉपिक के अंदर तो अपन जब भी अपनी ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट होगी दोबारा से करेंगे, ठीक है। ऑफलाइन क्लासों के लिए मैं थोड़ा सा आपको बता देना चाहता हूँ कि आफ्टर दीपावली, दीपावली के बाद में हंड्रेड परसेंट अपनी क्लासेस जो है वो स्टार्ट होने वाली है दीपावली के दो या तीन दिन बाद में, क्योंकि गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन भी आ रहा है। पहले क्लासें अपनी एक नवंबर से ही स्टार्ट हो रही थी, बाईस तारीख से आपको बुलाने के लिए कुछ बच्चों को फ़ोन कॉल्स भी किया गया था, मगर वो बाद में पोस्टपोन इसलिए किया क्योंकि एक के बजाय वो दीपावली के बाद में करने चाह रहे हैं गवर्नमेंट जो है वो स्टार्ट, क्योंकि थोड़ी सी दिक्कत इसमें बीच में दीपावली आ रही थी, बच्चे सभी आते आने के बाद में दीपावली में फिर से घर पे जाते, तो काफ़ी सारा ट्रैवलिंग का मूवमेंट होता बच्चों के आने जाने का, फालतू में पैसा वेस्टेज होता। तो गवर्नमेंट ने अभी ये फाइनल किया है कि आफ्टर दीपावली जो है वो आपकी क्लासेस जो है वो पूरे पूरे हंड्रेड परसेंट चांसेज है कि स्टार्ट हो जाएगी। तो दीपावली के बाद में जैसे ही अपनी ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट होगी तो आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं कि बहुत सारे टॉपिक्स आपने कभी वीडियोज़ आपके टेक्निकल प्रॉब्लम से चले नहीं है, इंटरनेट प्रॉब्लम हुई है, तो अपन जो भी टॉपिक्स अपने हुए हैं उनको अपन फिर से करेंगे। जो भी अपना ऑनलाइन के अंदर सिलेबस हुआ है उसको अपन फिर से भी करेंगे। नया सिलेबस अपना जो क्या चेंजिंग हुआ है सिलेबस के अंदर, फोर्टी परसेंट सिलेबस अपना कम करने की बात चल रही है बोर्ड के थ्रू, तो कितना सिलेबस कम हुआ है, कौन कौन से टॉपिक्स अपने हैं, तो इन सब बातों के ऊपर अपन बैठ करके डिस्कशन करेंगे, क्योंकि नए सिरे से अपन बहुत अच्छे से पढ़ाई कर पाएँगे। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है कि कौन से टॉपिक्स अपने मिस हो गए हैं, दोबारा से करेंगे, हर चीज़ फिर से हो जाएगी। तो आज के अपने वीडियो के अंदर अपने एक टॉपिक Genetics के अंदर नया टॉपिक ले रहे हैं, जिसका नाम है अपना mono hybrid cross. Mono hybrid cross, mono hybrid cross, या इसका एक दूसरा नाम और है inheritance of, inheritance of one gene, inheritance of one gene, monohybrid cross या इनहेरिटेंस ऑफ वन जीन। <clears throat> देखो टर्मिनोलॉजी के अंदर ये मोनोहाइब्रिड क्रॉस है, उसको डिफाइन करके मैंने आपको समझाया था। डिटेल से स्टडी अपन आज करेंगे। क्या होता है मोनोहाइब्रिड क्रॉस। मेंडल ने जो सेवन पेयर कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स का सिलेक्शन किया था उनमें से वन पेयर कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स के बीच में अपन क्रॉस करवाते हैं, यानी एक ही कैरेक्टर्स के इनहेरिटेंस की जब अपन स्टडी करते हैं, एक ही कैरेक्टर्स की इनहेरिटेंस यानी नेक्स्ट जनरेशन में एक, एक कैरेक्टर जो है वो कैसे जा रहा है, केवल एक ही कैरेक्टर को ले, एक कैरेक्टर मतलब एक जीन, यानी एक जीन का इनहेरिटेंस करें या एक कैरेक्टर्स के इनहेरिटेंस की स्टडी जब अपन करते हैं तो वो कहलाता है अपना मोनोहाइब्रिड क्रॉस। मेंडल ने अपना ये एक्सपेरिमेंट जो है वो किस प्रकार से किया था, कैसे वर्क किया था मोनोहाइब्रिड क्रॉस में। मेंडल ने पहले मोनोहाइब्रिड क्रॉस किया, फिर उसके बाद में मेंडल इनहेरिटेंस के लॉज आए, फिर डाईहाइब्रिड क्रॉस किया, फिर इनहेरिटेंस के लॉज आए थे। तो पहले एक्सपेरिमेंट हुए थे, बाद में लॉज आए थे। ध्यान रखना मेंडल के ये एक्सपेरिमेंट है, पहला एक्सपेरिमेंट ये है मोनोहाइब्रिड क्रॉस वाला एक्सपेरिमेंट। तो मेंडल ने क्या किया था इसके अंदर, अपने इस क्रॉस के अंदर पेरेंट प्लांट जो है उनके अंदर प्योर टॉल प्लांट लिए एक साइड में, और दूसरे जो प्लांट क्रॉस पोलिनेशन कराने के लिए वो लिए थे प्योर ड्वार्फ। प्योर ड्वार्फ और प्योर टॉल प्लांट लिए। ये दोनों प्लांट जो है, ये दोनों प्लांट कहलाए थे पेरेंट प्लांट। ठीक है, सबसे पहले लिए तो ये पी यानी पेरेंट। अब इन दोनों के बीच में टॉल और ड्वार्फ के बीच में क्रॉस कराया तो जितने भी प्लांट है यानी ऑल प्लांट्स जो हैं वो मिले थे, वो थे टॉल। ऑल प्लांट्स टॉल प्राप्त हुए थे मेंडल को। तो ये होगी F one generation. F one generation कैसे निकाली गई? पेरेंट प्लांट जो है उनके बीच में क्रॉस पोलिनेशन कराया, पोलिनेशन कराने के बाद में सीड मिले, उन सीड को ग्रो करवाया, ग्रो कराने के बाद में जो प्लांट मिले उन प्लांट को एफ वन जनरेशन के प्लांट कहा। और वो प्लांट फिनोटाइपिकली कैसे थे? टॉल थे। जितने टॉल ये थे उतने टॉल ये थे। इसका मतलब ये हो गया कि टॉल वाला कैरेक्टर्स जो है वो डोमिनेंट है, रिसेसिव वाला ड्वार्फ जो कैरेक्टर है वो रिसेसिव है, क्योंकि ड्वार्फ तो एक ही नहीं मिला, सभी प्लांट टॉल मिले थे। टॉल कैरेक्टर जो है वो डोमिनेंट है, ये अपन ने उस टेबल में भी लिखा था। अब उसके बाद में क्या किया था मेंडल ने, एफ वन जनरेशन के जो प्लांट थे उनके अंदर सेल्फ पोलिनेशन कराया। ये तो क्रॉस पोलिनेशन था, फिर करवाया सेल्फ पोलिनेशन। सेल्फ पोलिनेशन क्यों कराया? एफ टू पी डी, इनसे इनसे एफ टू पी डी को निकालने के लिए सेल्फ पोलिनेशन हुआ। तो सेल्फ पोलिनेशन कराने के बाद में मेंडल को दो टाइप्स के प्लांट मिले, कुछ प्लांट जो है वो टॉल भी मिले, कुछ प्लांट जो है वो ड्वार्फ भी मिले थे। ठीक है, यानी मेंडल को जितने भी प्लांट थे उनमें seventy five percent, seventy five percent को मैं थ्री बोल सकता हूँ, सेवेंटी फाइव परसेंट प्लांट जो है वो तो टॉल मिले और वन यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट बोल सकता हूँ मैं, वन जो है वो मिले ड्वार्फ, यानी टॉल और ड्वार्फ दोनों मिले थे, मगर ट्वेंटी फाइव परसेंट ड्वार्फ मिले और सेवेंटी फाइव परसेंट टॉल मिले थे। अब सेवेंटी फाइव परसेंट टॉल जो है इनमें भी दो टाइप्स के प्लांट थे। इनमें कैसे थे? इनमें दो टाइप्स के प्लांट तो थे, वो थे फिफ्टी परसेंट यानी दो, फिफ्टी परसेंट जो थे वो तो थे pure sorry impure, impure, impure tall. Impure tall का मतलब हेट्रोजाइगस, हेट्रोजाइगस कंडीशन इम्प्योर है और होमोजाइगस कंडीशन प्योर है, यानी कैपिटल टी कैपिटल टी वाले प्लांट भी टॉल है और कैपिटल टी स्मॉल टी वाले भी प्लांट टॉल है, मगर ये तो हो गए प्योर होमोजाइगस कंडीशन हो गई है, और ये हो गए impure capital T small T heterozygous condition हो गई है ये। तो इम्प्योर मिले फिफ्टी परसेंट और ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है ये एक तीन में पचहत्तर में सेवेंटी फाइव में से फिफ्टी परसेंट इम्प्योर और ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है वो प्योर टॉल मिले थे। ठीक है, तो यहाँ पर twenty five percent dwarf, twenty five percent pure tall, fifty percent impure tall. ये जो जनरेशन मिली है ये कहलाई है एफ टू जनरेशन। ठीक है, अब एफ टू जनरेशन से आगे एफ थ्री जनरेशन और निकाली मेंडल ने। एफ थ्री जनरेशन के रिजल्ट्स कैसे मिले? एफ थ्री जनरेशन निकालने के लिए वही सब में सेल्फ पोलिनेशन हुआ, सेल्फ पोलिनेशन कराया। जब इम्प्योर टॉल प्लांट जो है उनमें सेल्फ पोलिनेशन हुआ तो रिजल्ट्स के अंदर एफ थ्री पी डी के अंदर जितने प्लांट मिले थे उनमें वही रिजल्ट वापस मिल गया, ये वाला एफ वन रिजल्ट वाला, यानी seventy five percent tall and twenty five percent dwarf.
और जब प्योर के अंदर सेल्फ पोलिनेशन करवाते हैं तो रिजल्ट में एफ थ्री जनरेशन के रिजल्ट में ऑल प्लांट टॉल मिले, ऑल प्लांट टॉल। और ड्वार्फ में जब सेल्फ पोलिनेशन कराते हैं तो ऑल प्लांट ड्वार्फ मिले थे। ठीक है, ये जो जनरेशन आई है ये जनरेशन हो गई है एफ थ्री जनरेशन, ये एफ थ्री जनरेशन हो गई है। ठीक है, ये मेंडल का मोनोहाइब्रिड क्रॉस था, मोनोहाइब्रिड क्रॉस वाला एक्सपेरिमेंट था। मगर एग्जाम के अंदर अपन का जब क्वेश्चन आता है तो इस टाइप से अपन को रिप्रेजेंट नहीं करना है, क्योंकि मोनोहाइब्रिड क्रॉस को चेकर बोर्ड या पनेट स्क्वायर की हेल्प से पूछा जाता है। अब ये पेन मोनोहाइब्रिड क्रॉस है यही, मगर इसी को ही रेजिनाल्ड सी पनेट नेम के साइंटिस्ट ने एक अपना एक मेथड डेवलप किया था। उस मेथड का नाम उसने अपने नेम के अकॉर्डिंग ही दिया, पनेट स्क्वायर मेथड, या इसको अपन चेकर बोर्ड, उसमें एक चेकर बोर्ड बनाते हैं अपन तो चेकर बोर्ड मेथड भी बोल सकते हैं। तो चेकर बोर्ड या पनेट स्क्वायर की हेल्प से मोनोहाइब्रिड क्रॉस को अपन कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो सेम यही चीज़ें होंगी, मगर उसमें सिंबल ले लेंगे अपन टीटी वाले। तो पेरेंट प्लांट में मोनोहाइब्रिड क्रॉस में सबसे पहले capital T capital T, pure tall थे ना, प्योर टॉल यहाँ पर, तो pure tall capital T capital T और प्योर ड्वार्फ यानी स्मॉल टी स्मॉल टी। ये प्लांट कौन से थे? ये तो होमोजाइगस, होमोजाइगस टॉल, और ये भी होमोजाइगस हैं मगर ये ड्वार्फ है। होमोजाइगस ड्वार्फ और होमोजाइगस टॉल प्लांट ले लिए, और ये प्लांट थे पेरेंट प्लांट। इनकी फिर इनमें से गैमेट निकाले। ठीक है, गैमेट हमेशा कैसे निकलते हैं, दोनों एलील में से दोनों अगर होमोजाइगस है तो एक ही टाइप के गैमेट होंगे, यानी सिंगल कर देना है कैपिटल टी, और यहाँ से गैमेट होंगे स्मॉल टी। ठीक है, तो ये जी हो गया यानी गैमेट। दोनों के बीच में क्रॉस कराया तो वापस कैपिटल टी स्मॉल टी वाली जनरेशन मिली। ये जनरेशन हो गई है F one generation. F one generation के सभी प्लांट कैसे थे? All plant, all plant tall. ठीक है, अब एफ वन जनरेशन से एफ टू जनरेशन कैसे निकाली? सेल्फ पोलिनेशन हुआ। सेल्फ पोलिनेशन हुआ तब कैसे हुआ? यहाँ पर अपन को पनेट स्क्वायर या चेकर बोर्ड बनाना है, जिसमें एक स्क्वायर बनाना है। स्क्वायर के अंदर दो तो ऐसे वर्टिकल लाइन बनानी है और दो इस टाइप से हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी है। टोटल इसके अंदर अपन को नाइन स्क्वायर बना देने हैं। इनमें ये वाला कॉर्नर वाला स्क्वायर है, इसके अंदर ये एक तिरछी लाइन बनानी है, इसके दो बॉक्स हो गए इसके अंदर। यहाँ पर मेल वाला सिंबल और यहाँ पर फीमेल वाला सिंबल लगा देना है। अब गेमिट लिख देने हैं। सेल्फ पोलिनेशन का मतलब कैपिटल टी कैपिटल टी का कैपिटल टी स्मॉल टी वाले प्लांट का cross capital T small T वाले प्लांट से करवाना। तो गेमिट कैसे मिलेंगे? कैपिटल टी टाइप का मेल गेमिट भी दो टाइप की, कैपिटल टी स्मॉल टी, और फीमेल गेमिट भी दो टाइप्स के, कैपिटल टी वाला और एक स्मॉल टी वाला। ये गेमिट लिख दिया अपन ने। अब इनके गेमिट के बीच में क्रॉस कराना है, कैपिटल टी का कैपिटल टी से, तो कैपिटल टी कैपिटल टी, इसका इससे कैपिटल टी स्मॉल टी, अब इसका इससे कैपिटल टी स्मॉल टी और इसका इससे स्मॉल टी स्मॉल टी। ये वाली जो मिली है अपन को, ये मिली है एफ टू जनरेशन।
F two F F two generation में जीनोटाइप दिख रहा है अपन को, फिनोटाइप बता सकते हैं अपन। ये प्लांट कैसे हैं? टोल। ये प्लांट कैसे हैं? ये भी टोल होंगे, क्योंकि कैपिटल टी स्मॉल टी वाले प्लांट टोल ही होते हैं। यहाँ पर लॉ ऑफ डोमिनेंसी आएगी, क्योंकि कैपिटल टी स्मॉल टी में कैपिटल टी वाला इफेक्ट दिख रहा है, स्मॉल टी वाला इफेक्ट नहीं दिख रहा है। ये डोमिनेंट ट्रेट है, ठीक है, टोल वाला डोमिनेंट है। यहाँ पर ये भी टोल और ये ड्वार्फ। अब रेशियो निकालना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज। क्वेश्चन जो पूछा जाएगा तो दो टाइप्स के रेशियो पूछेगा इसके अंदर आपको, एक तो फिनोटाइप रेशियो और एक जीनोटाइप रेशियो। तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस का फिनोटाइप रेशियो निकालते हैं अपन। फिनोटाइप रेशियो, फिनोटाइप रेशियो का मतलब टोल है या ड्वार्फ है, कितने प्लांट टोल है कितने ड्वार्फ है। तो टोल रेशियो ड्वार्फ, अब काउंट कर लो कितने टोल है, one two three, three tall है, ड्वार्फ कितना है, सिंगल एक ड्वार्फ है, तो रेशियो वन, यानी मोनोहाइब्रिड क्रॉस का फिनोटाइप रेशियो कितना आया, थ्री रेशियो वन। अब इसी टाइप से अपन को जीनोटाइप रेशियो निकालना हो तो जीनोटाइप रेशियो, जीनोटाइप रेशियो का मतलब जीनी स्ट्रक्चर, यानी कैपिटल टी कैपिटल टी है या कैपिटल टी स्मॉल टी है या स्मॉल टी स्मॉल टी है। तो टोटल तीन टाइप्स के प्लांट है, कौन कौन से, कैपिटल टी कैपिटल टी वाले भी प्लांट है, कैपिटल टी स्मॉल टी वाले भी प्लांट है और स्मॉल टी स्मॉल टी वाले प्लांट है। इनके नंबर्स लिख देने हैं, कितने हैं कैपिटल टी कैपिटल टी वाले, एक है, कैपिटल टी स्मॉल टी वाले दो हैं और स्मॉल टी स्मॉल टी वाला फिर से एक है। तो one ratio two ratio one, ये क्या है, ये है जीनोटाइप रेशियो। बात समझ में आ गई है। तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस का फिनोटाइप रेशियो तो हो गया थ्री रेशियो वन और जीनोटाइप रेशियो हो गया one ratio two ratio one, ठीक है। ये अपना मोनोहाइब्रिड क्रॉस कंप्लीट होता है, जिसको अपने चेकर बोर्ड या पनेट स्क्वायर की हेल्प से ऐसे बनाया है और बिना चेकर बोर्ड की हेल्प से अपन ने ऐसे इसको एक्सप्लेन कर लिया है। रिजल्ट अपन ने फिनोटाइप और जीनोटाइप दोनों का रेशियो निकाल लिया है। ये अपना आज का टॉपिक कंप्लीट होता है। अगले वीडियो के अंदर अपन फिर से डाई हाइब्रिड क्रॉस को लेकर के आएंगे। जैसे अपन ने ये मोनोहाइब्रिड क्रॉस किया वैसे ही डाई हाइब्रिड क्रॉस होगा, तो उसको अपन अगले वीडियो में डिस्कशन करेंगे। Thank you.